हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। चलिए देखते हैं कि कल के Trading session में हम Nifty इंडेक्स और Bank Nifty इंडेक्स को किस प्रकार ट्रेड कर सकते हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स है जिनको हम कल के Trading session के लिए ध्यान में रख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों Bank Nifty इंडेक्स का मैंने आवरली चार्ट लगा लिया है और आवरली चार्ट पर दोस्तों Bank Nifty इंडेक्स में जो रेजिस्टेंस लेवल है इकतालीस हज़ार छह सौ साठ के आसपास का लेवल है, जो कि दोस्तों कल की वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर Bank Nifty इंडेक्स ने दो बार रेजिस्टेंस लिया है, यहाँ पर डबल टॉप पैटर्न भी बनाया है। तो ये लेवल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको कल के Trading session में आपको ध्यान में रखना है। इस लेवल के आसपास अगर Bank Nifty इंडेक्स आता है तो यहाँ से दोस्तों आपको 100 से 150 पॉइंट का एक करेक्शन देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों इस लेवल के आसपास हम छोटे स्टॉप लॉस के साथ डाउन साइड के लिए प्ले कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको बड़े टारगेट डाउन साइड में देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर जैसे ही रेजिस्टेंस लेवल के आसपास आता है तो यहाँ से आपको 100 से 150 पॉइंट का एक मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो यहाँ से दोस्तों आप रेडी रह सकते हैं, पुट साइड के लिए आप ट्रेड प्लान कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों इसमें आपको बड़ा टारगेट देखने को नहीं मिलेगा। इस बात को भी दोस्तों आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि दोस्तों कल Expiry है तो Expiry में जिस साइड मार्केट मूव करता है उस साइड के प्रीमियम ज़्यादा हाई होते हैं और उसके अपोजिट के जो प्रीमियम होते हैं वो बहुत ही लो होते हैं। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर हम छोटे रिस्क के साथ मार्केट के अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं और अगर मार्केट हमारी डायरेक्शन में 100 से 150 पॉइंट मूव कर जाता है तो हमें वहां पर अच्छा प्रॉफिट भी देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों इस लेवल को आपको ध्यान में रखना है, इकतालीस हज़ार छह सौ साठ के आसपास का लेवल है और इस लेवल का अगर ब्रेकआउट हो जाता है तो यहाँ पर दोस्तों हमें बयालीस हज़ार के आसपास के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं। अगला रेजिस्टेंस दोस्तों यहाँ पर है बयालीस हज़ार के आसपास का लेवल, तो इसको भी दोस्तों आपको ध्यान में रखना है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट की बात करें तो आवरली चार्ट पर इकतालीस हज़ार दो सौ तीस के आसपास का इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। अगर Bank Nifty इंडेक्स में कोई बड़ा करेक्शन आता है तो यहाँ पर दोस्तों इकतालीस हज़ार दो सौ तीस के आसपास Bank Nifty इंडेक्स में सपोर्ट देखने को मिल सकता है। इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं कि Bank Nifty इंडेक्स में एक बहुत ही अच्छा बुलिश मोमेंटम चल रहा है और इसमें दोस्तों हमें कोई भी अगर करेक्शन देखने को मिलता है तो उस करेक्शन में भी पैसा बनना बहुत ही इजी होता है। इसमें दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे तो एक करेक्शन यहाँ पर आ चुका है, इसके बाद दोस्तों एक वापस अपसाइड का मोमेंटम आया है और इसमें भी दोस्तों हमें एक करेक्शन यहाँ से देखने को मिल सकता है, जो कि दोस्तों हमें इकतालीस हज़ार दो सौ तीस के आसपास तक के लेवल तक भी आता हुआ दिख सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों लेवल्स को ध्यान में रखना है, इकतालीस हज़ार छह सौ साठ का लेवल इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है और यहाँ पर सपोर्ट की बात करें तो इकतालीस हज़ार दो सौ तीस का लेवल इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है और इसके नीचे आता है तो इकतालीस हज़ार सत्तर के आसपास का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। तो यहाँ पर दोस्तों आवरली चार्ट पर ये लेवल इंपॉर्टेंट है, इनको आप जरूर ध्यान में रखिएगा। अब हम दोस्तों चलते हैं फाइव मिनट के चार्ट पर और देखते हैं कि Bank Nifty इंडेक्स को हम इंट्राडे में किस प्रकार ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों Bank Nifty इंडेक्स को अगर हम फाइव मिनट के चार्ट पर देखें तो यहाँ पर Bank Nifty इंडेक्स में बहुत ही अच्छी ट्रेंड लाइन बन रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये ट्रेंड लाइन है, इस पर Bank Nifty इंडेक्स ने सपोर्ट भी लिया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस ट्रेंड लाइन को Bank Nifty इंडेक्स फॉलो कर रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों कल के Trading session में भी अगर इस ट्रेंड लाइन के ऊपर Bank Nifty इंडेक्स ट्रेड करता है तो हमें अपसाइड में एक अच्छा मोमेंटम इकतालीस हज़ार छह सौ साठ के लेवल तक देखने को मिल सकता है। यहाँ पर Bank Nifty इंडेक्स की क्लोजिंग इकतालीस हज़ार पाँच सौ सतहत्तर के आसपास आई है, जो कि दोस्तों ऑलमोस्ट यहाँ पर हंड्रेड पॉइंट नीचे है इस रेजिस्टेंस लेवल से। तो यहाँ पर दोस्तों हमें हंड्रेड पॉइंट का अपसाइड में मोमेंटम आने की पूरी पूरी उम्मीद है और इस लेवल को अगर ब्रेकआउट करता है तो अपसाइड में दोस्तों हमें 200 से 300 पॉइंट के टारगेट भी इंट्राडे में देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों कल Expiry है तो हमें एक बड़ा मोमेंटम भी अपसाइड में देखने को मिल सकता है। और यहाँ से दोस्तों अगर ओपन होकर इसी रेंज में ओपन होकर डाउन साइड में आता है और इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन होता है, यानी इकतालीस हज़ार पाँच सौ के नीचे जो कि यहाँ पर ये लो बना है, इस लो के नीचे अगर Bank Nifty इंडेक्स सस्टेन कर जाता है, जो कि दोस्तों ये इंपॉर्टेंट लेवल है इकतालीस हज़ार पाँच सौ के नीचे है, यानी इकतालीस हज़ार चार सौ पचास के नीचे अगर Bank Nifty इंडेक्स सस्टेन हो जाता है तो यहाँ पर दोस्तों हम पुट साइड में भी पोजीशन बना सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों हमें पुट साइड में भी इकतालीस हज़ार दो सौ तीस के आसपास के टारगेट देखने को मिल सकते हैं और इसके नीचे आता है तो यहाँ पर दोस्तों हमें इकतालीस हज़ार सत्तर के आसपास का टारगेट भी देखने को मिल सकता है। तो डाउन साइड में भी दोस्तों यहाँ पर मोमेंटम आ सकता है। यहाँ पर अगर इकतालीस हज़ार चार सौ पचास के नीचे Bank Nifty इंडेक्स आता है, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन करता है, तो यहाँ पर दोस्तों हमें डाउन साइड में भी अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। और अगर इसी रेंज में ओपन होकर अप साइड में निकलता है तो यहाँ पर दोस्तों हमें इकतालीस हज़ार छह सौ साठ के आसपास रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है। यहाँ पर अगर होल्ड होता है और इसका अगर ब्रेकआउट होता है तो यहाँ पर दोस्तों हमें अप साइड में 200 से 250 पॉइंट का मूवमेंट भी देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों हमें दोनों साइड के लिए रेडी रहना है। अगर इस ट्रेंड लाइन के ऊपर सस्टेन होता है और यहाँ पर दोस्तों अगर ऊपर की तरफ मोमेंटम करता है तो हमें अप साइड में भी अच्छे टारगेट इंट्राडे में देखने को मिल सकते हैं। और अगर इकतालीस हज़ार चार सौ पचास के नीचे आता है तो यहाँ पर दोस्तों हमें डाउन साइड में भी इकतालीस हज़ार दो सौ तीस और इकतालीस हज़ार सत्तर के आसपास के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों Bank Nifty इंडेक्स में ये इंपॉर्टेंट लेवल्स है, इनको आप इंट्राडे में ध्यान में रख सकते हैं और इनके अकॉर्डिंग आप अपना ट्रेड प्लान कर सकते हैं। अगर कोई बड़ा गैप डाउन या गैप अप लगता है तो उसमें दोस्तों हम प्राइस एक्शन को फॉलो करेंगे, जिस प्रकार का प्राइस एक्शन बनेगा उसी अकॉर्डिंग हम अपना ट्रेड प्लान करने वाले हैं। अब हम दोस्तों चलते हैं Nifty इंडेक्स के चार्ट पर और देखते हैं कि Nifty इंडेक्स को हम कल के Trading session में किस प्रकार ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों Nifty इंडेक्स का मैंने आवरली चार्ट लगा लिया है और आवरली चार्ट पर दोस्तों Nifty इंडेक्स की क्लोजिंग आई है सत्रह हज़ार आठ सौ सत्रह के लेवल पर, जो कि दोस्तों इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर है। यहाँ पर दोस्तों ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल मैंने ड्रॉ करके रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो बार रेजिस्टेंस ले चुका है, इसके ऊपर Nifty इंडेक्स की क्लोजिंग आई है। तो यहाँ पर दोस्तों ये एक बड़ा संकेत है कि हमें अपसाइड में एक बड़ा मोमेंटम कल के Trading session में देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों बैंक इंडेक्स अगर इसी लेवल के ऊपर ओपन होता है या थोड़ा बहुत गैप डाउन ओपन होकर इस लेवल के ऊपर निकलता है तो यहाँ पर दोस्तों हमें अप साइड में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है और यहाँ पर दोस्तों हमें अठारह हज़ार के आसपास के लेवल इंट्राडे में देखने को मिल सकते हैं। इस लेवल के आसपास Nifty इंडेक्स आ सकता है, तो इस बात को दोस्तों आपको ध्यान में रखना है। ये लेवल अठारह हज़ार के आसपास का लेवल है, तो इस लेवल तक दोस्तों हमें इंट्राडे में टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमें Nifty इंडेक्स में अपसाइड के लिए रेडी रहना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल था उसका ब्रेकआउट आज के Trading session में आ चुका है और इसके ऊपर अगर सस्टेन होता है तो यहाँ पर दोस्तों हमें अपसाइड में अच्छे टारगेट देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर डाउन साइड में इंपॉर्टेंट सपोर्ट की बात करें तो Nifty इंडेक्स में 17,660 के आसपास का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, जो कि दोस्तों मैंने यहाँ पर ये ड्रॉ करके रखा है, ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, तो इसको भी दोस्तों आपको ध्यान में रखना है। अगर डाउन साइड में Nifty इंडेक्स यहाँ से आता है तो हमें 17,660 के आसपास के लेवल तक सपोर्ट देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर इस लेवल को भी आपको ध्यान में रखना है, इस लेवल के आसपास सपोर्ट Nifty इंडेक्स में देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों अपसाइड में 17,800 के आसपास का लेवल इंपॉर्टेंट था, जो कि दोस्तों आज के Trading session में ब्रेकआउट हो चुका है और इसके ऊपर दोस्तों यहाँ पर Nifty इंडेक्स की क्लोजिंग भी आई है, तो हमें अपसाइड में एक अच्छा मोमेंटम आने की पूरी पूरी उम्मीद है। अब हम दोस्तों चलते हैं फाइव मिनट के चार्ट पर और देखते हैं कि Nifty इंडेक्स को हम इंट्राडे में किस प्रकार ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों Nifty इंडेक्स का मैंने फाइव मिनट का चार्ट लगा लिया है और Nifty इंडेक्स फाइव मिनट के चार्ट पर आप यहाँ पर देख रहे हैं कि एक बहुत ही शानदार ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है। इस ट्रेंड लाइन पर Nifty इंडेक्स प्राइस एक्शन को फॉर्म करते हुए ऊपर की तरफ निकल रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस ट्रेंड लाइन पर बार बार सपोर्ट ले रहा है और यहाँ से अपसाइड में अच्छा मोमेंटम भी दिखा रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों ये ट्रेंड लाइन इंपॉर्टेंट रहने वाली है। कल के Trading session में Nifty इंडेक्स अगर इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर ओपन होता है और यहाँ पर सपोर्ट लेकर ऊपर की तरफ निकलता है तो यहाँ पर दोस्तों हमें Nifty इंडेक्स में अच्छी Trading अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकती है और अपसाइड में दोस्तों हमें 18,000 के आसपास के टारगेट Nifty इंडेक्स में देखने को मिल सकते हैं। अगर इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन होता है और Nifty इंडेक्स अगर इस लेवल के नीचे आता है, जो कि दोस्तों 17,730 के आसपास का लेवल है, अगर इस लेवल के नीचे आता है तो यहाँ पर दोस्तों हमें पुट साइड में भी अच्छी Trading अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकती है और यहाँ पर दोस्तों हमें 17,660 के आसपास का टारगेट देखने को मिल सकता है और इसके नीचे आता है तो यहाँ पर दोस्तों हम इन दो स्विंग लो को एज ए टारगेट कंसीडर कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये स्विंग लो है, इसको एज ए टारगेट ध्यान में रख सकते हैं और इसके बाद दोस्तों इसके नीचे आता है तो यहाँ पर जो ये स्विंग लो है इसके आसपास हम अपना टारगेट प्लान कर सकते हैं और इसके नीचे आता है तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है 17,470 के आसपास के लेवल। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस लेवल पर भी सपोर्ट मिल चुका है और यहाँ से एक Nifty इंडेक्स में बहुत ही अच्छा मोमेंटम अपसाइड में देखने को मिला है। तो यहाँ पर दोस्तों डाउन साइड में 17,470 का लेवल भी इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर 17,660 के आसपास का लेवल भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से Nifty इंडेक्स अगर डाउन साइड में आता है तो यहाँ पर इस लेवल के आसपास तक के हमें टारगेट इजीली देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर Nifty इंडेक्स में जो ये ट्रेंड है बहुत ही शानदार अप ट्रेंड हमें देखने को मिला है और इसका दोस्तों हमें कोई मेजर करेक्शन अभी तक देखने को नहीं मिला है। तो कल यहाँ पर दोस्तों Expiry है, जिन्होंने भी ऊपर की साइड के लिए पोजीशन बना रखी है वो पोजीशन अगर दो से ढाई बजे के आसपास कटती है तो यहाँ पर दोस्तों हमें डाउन साइड में भी अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। बाकी दोस्तों यहाँ पर ट्रेंड बुलिश है तो हमें अप साइड के लिए रेडी रहना है। अप साइड में कोई भी Trading अपॉर्चुनिटी देखने को मिलती है तो वहाँ पर दोस्तों हम अप साइड में अपना ट्रेड प्लान कर सकते हैं और अप साइड में दोस्तों हमें अच्छे टारगेट भी इंट्राडे में जरूर देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों ये ट्रेंड लाइन इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। और अप साइड में दोस्तों अठारह हज़ार के आसपास का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है, उसको भी दोस्तों आपको ध्यान में रखना है। तो इस प्रकार दोस्तों Nifty इंडेक्स में ये इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, इनको आप जरूर ध्यान में रखिएगा। अगर Nifty इंडेक्स में कोई भी बड़ा गैप डाउन या गैप अप लगता है तो उस समय दोस्तों हम प्राइस सेक्शन को फॉलो करेंगे। जिस प्रकार का प्राइस सेक्शन बनता है उसके अकॉर्डिंग हम अपना ट्रेड प्लान करने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों लाइव Market में कोई भी ट्रेड सेटअप बनता है, कोई भी प्राइस सेक्शन बनता है तो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर भी अपडेट करता रहता हूं। आज भी दोस्तों मैंने टेलीग्राम चैनल पर दो से तीन ट्रेड अपडेट किए थे, उनमें हमें अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला था। अगर आप भी लाइव Market की इंपॉर्टेंट अपडेट पाना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप फ्री में टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों इस video में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि इस प्रकार के वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, कीप लर्निंग।